Crypto दुनिया के दो सबसे बड़े प्रोजेक्ट Bitcoin और Ethereum के रिगार्डिंग हम बात करने वाले हैं। जैसा कि हम जानते हैं Crypto मार्केट के अंदर लगातार crash जारी है क्योंकि फंड भी लगातार जारी है। यूएस स्टॉक्स के साथ साथ Bitcoin में काफ़ी भारी crash के बाद Ethereum अचानक से काफ़ी ज़्यादा डाउन जाने लगा है क्योंकि Crypto में जब भी नाम आता है तो Bitcoin Ethereum सबसे टॉप पर आते हैं और लोग अगर एग्जिट कर रहे हैं तो सबसे ज़्यादा लॉस भी इन्हीं दोनों प्रोजेक्ट्स को हो रहा है। साथ ही साथ दोस्तों Ethereum में crash आने की वजह से जो E R C twenty token है खासकर जिनमें मीम कॉइन्स भी शामिल है, वो सब में भी कुछ कुछ तो काफ़ी ज़्यादा डाउन चले गए, जैसा कि 600-600% भी वो डाउन में चले गए थे। अब पिछले तीन दिन की अगर बात करें तो जो most of the alt coin थे उन्होंने दो बार बाउंस बैक दिखाया, जैसा कि आज भी most of the alt coins green signal दे रहे हैं। हालांकि रिकवर हो गए, ये ऐसा कहना बिल्कुल गलत है क्योंकि 1-2% का ग्रीन सिग्नल का कोई बड़ी बात नहीं। जैसा कि Bitcoin की अगर आप प्राइस देखोगे तो 20,000 लगभग 21,000 के आसपास ट्रेड करी है अगर अप्रोक्स बोला जाए तो राउंड ऑफ करके। लेकिन जो Bitcoin की प्राइस है अगर 20,000 की सीरीज से डाउन में जाती है तो इसका जो नेक्स्ट मूव रहने वाला है वो रहने वाला है 15,000 की सीरीज़ के अंदर। और अगर ऐसा होता है दोस्तों तो मार्केट लगभग पूरा crash हो जाएगा और जो पूरा मार्केट कैप होने वाला है पूरा का पूरा ओवरऑल Crypto का वो लगभग रह जाएगा 500 बिलियन के आसपास। उससे भी डाउन आ सकता है दोस्तों क्योंकि Ethereum पर भी काफ़ी ज़्यादा खतरा मंडरा रहा है। जैसा कि बुगाटी ने जब से Ethereum के रिगार्डिंग बात की है कि वो अगर 1000 से डाउन आता है, यानी कि जो Ethereum की प्राइस है अगर 1000 डॉलर से कम होती है तो वो अपने सारे Ethereum सेल करने वाले हैं। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम है क्योंकि बुगाटी टॉप 20 होल्डर्स में आता है अगर Ethereum की बात की जाए तो। तो इसी वजह से दोस्तों लोगों के मन में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन है कि Crypto खतरे में है, Crypto क्या जीरो होने वाला है या फिर Crypto मार्केट में अब ख़त्म होने वाला है, अब Crypto का खेल ख़त्म और सब लोग बर्बाद हो जाएंगे। तो इन सभी क्वेश्चंस का जवाब इसी वीडियो में आपको मिलने वाला है। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाला है, लास्ट तक वीडियो में बने रहेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों Bitcoin की जो प्राइस है वो 20,000 से डाउन नहीं आ रही, जैसा कि दो बार इसमें डबल crash देखने को मिला है एक भारी crash के बाद में। अब सबसे पॉजिटिव चीज़ ये है दोस्तों कि जो Bitcoin के ओनर हैं वो किसी भी तरह से इस crash को कहीं ना कहीं इस तरह से नहीं दिखा रहे हैं। अगर ट्विटर की भी बात करें ऐसा कोई स्टेटमेंट नहीं दे रहे हैं कि उनको काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ से डर है, क्योंकि उनको कहीं ना कहीं जो एक्चुअल रीजन है वो पता है। और दो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए थे जो कि था रूस और साथ ही साथ जो चाइना, इन दोनों की तरफ से दोस्तों र्यूमर्स आए थे आज के 7-8 दिन पहले कि ये वाइडली बैन करने वाले हैं Crypto को, सारा ट्रेडिंग और उसका यूज़ जो भी है सब कुछ वो बंद करने वाले हैं। हालांकि ऐसा ऑफिशियल अभी तक भी कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन लोग तो ठहरे डरे हुए। अब दोस्तों काफ़ी बड़े-बड़े जो इन्फ्लुएंसर हैं, जैसा कि Bitcoin को सपोर्ट करने वाले कुछ सेलिब्रिटीज़ हैं बड़े-बड़े, उनका भी यही कहना है कि people will always believe in rumours. उनका मतलब इसका मतलब ये हुआ कि जो लोग हैं, जो इन्वेस्टर्स हैं, वो हमेशा फंड पर सबसे जल्दी विश्वास करते हैं और उसी का दोस्तों ये नतीजा है कि जो Bitcoin का मार्केट कैप है वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गया, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर। अब दोस्तों लगभग मोर देन 1 ट्रिलियन जो डॉलर है इतना मार्केट से ख़त्म हो चुका है पिछले 6 महीनों के अंदर, इतना ज़्यादा वाइप्ड आउट हो चुका है, इतना पैसा बाहर निकल चुका है, लोग कंटिन्यूसली एग्जिट मार रहे हैं यहाँ से। लेकिन पॉजिटिव साइन मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ Bitcoin के अंदर क्योंकि जैसा कि यूएस स्टॉक्स के साथ Bitcoin crash हुआ था, Bitcoin के crash के साथ Market crash हुआ और दोस्तों जैसे ही Ethereum crash होने लगा फिर तो पूरा का पूरा Crypto अच्छे तरीके से बड़ा सा crash उसमें देखने को मिला है। लेकिन सबसे लॉजिकल पॉइंट है दोस्तों, जैसे ही अगर दो दिन पहले की बात की जाए तो Ethereum का जो प्राइस था, Ethereum का दोस्तों प्राइस लगभग गया था एक हज़ार पच्चीस डॉलर के आसपास, जैसा कि अभी भी देख सकते हो आप एक हज़ार छियानवे डॉलर ये चल रहा है। एक हज़ार पच्चीस तक जब ये गया था दोस्तों तो इसमें काफ़ी भारी मात्रा में परचेजिंग दिखाई देखने को मिली थी। अब वो किसकी तरफ से हुई है, कुछ रूमर्स तो ये भी कि विटालिक बुटेरिन बुगाटी ने जब से बोला है कि एक हज़ार एक हज़ार से नीचे जैसे इसका प्राइस आएगा तो वो अपने सारे Ethereum सेल कर देंगे। तो उसके बाद में दोस्तों हो सकता है कि जो विटालिक बुटेरिन है उस चीज़ का उनको भी पता हो और उन्होंने ही ये परचेजिंग करवाई हो। उसके बाद में दोस्तों इसमें बाउंस बैक आया था, बारह सौ तक इसका प्राइस वापस से चला गया था, लेकिन अभी आज की डेट में अगर देखा जाए तो फिर से ये डाउन में आया और इसका मिनिमम था आज के दिन में एक हज़ार अट्ठावन और कुछ एक्सचेंजेस पर तो दोस्तों एक हज़ार चालीस तक भी आया था। अगर ये एक हज़ार से कम जाता है तो फिर तो Ethereum दोस्तों हमको पाँच सौ छः सौ डॉलर के आसपास भी नज़र आ सकता है, क्योंकि आप खुद ही सोचिए टॉप ट्वेंटी होल्डर्स में बुगाटी आता है, अगर वो अपने सारे Ethereum सेल करेगा तो काफ़ी ज़्यादा पैसा और निकलने वाला है Ethereum की मार्केट कैप के अंदर से, और ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक होने वाला है। और E R C twenty tokens जो हैं, चाहे वो मीम कॉइन्स हो चाहे अल्ट कॉइन हो, उनमें भी एक अच्छा खासा crash देखने को मिल सकता है। अब Ethereum में भी दोस्तों पॉजिटिव साइन मैं इसलिए बोल रहा हूँ, ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से देखना, क्योंकि दोस्तों जैसा कि यहाँ पर देखिए ग्रे ग्लेशियर अपग्रेड अनाउंसमेंट। अब दोस्तों इस तरह की अनाउंसमेंट हो रही है, यानी कि जो मर्जिंग होने वाली है, जैसा कि Ethereum टू पॉइंट ओ है उसका मर्ज जो होने वाला है उसको दोस्तों अभी भी ये जैसा कि चौदह घंटे पहले ये Ethereum के ऑफिशियल हैंडल से ये निकला ये ट्वीट, तो दोस्तों इन्होंने रीट्वीट किया है। तो कहीं ना कहीं जो Ethereum के को फाउंडर हैं, चाहे वो विटालिक बुटेरिन हो चाहे इसकी टीम हो, तो अभी भी वो दोस्तों अगले जो इम्प्लीमेंटेशन है उस पर फोकस कर रहे हैं। और साथ ही साथ दोस्तों हमेशा पॉजिटिव स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, चाहे आप किसी भी वेबसाइट से देखो चाहे आप इंटरव्यू से देखो। अब दोस्तों जैसा कि Dogecoin की भी अगर बात की जाए तो जैसे ही Crypto पर खतरा मंडराना मंडराने लगा तो मार्ट वैलेंस जैसे यूट्यूबर्स जो कि काफ़ी बड़े यूट्यूबर हैं, उन्होंने ये स्टेटमेंट दे दी कि जो Dogecoin है उसका प्राइस एक डॉलर को टच करने ही वाला है डेफिनेटली 2022 के अंदर, और अगर ऐसा नहीं होता है तो वो अपना यूट्यूब अकाउंट ही डिलीट कर देंगे। और इसी तरह के दोस्तों ट्वीट आपको ट्विटर पर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे। और जब से ये चीज़ हुई है दोस्तों, इलॉन मस्क और Dogecoin हैश जो है ट्रेंडिंग पर चला गया है। अब Ethereum के सबसे प्लस पॉइंट ये है दोस्तों, क्योंकि Ethereum पर काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स बने हुए हैं इसकी ब्लॉकचेन के ऊपर, और Crypto एक्सपो एशिया इवेंट आ रहा है दोस्तों 21-22 जून को, यानी कि 5 से 6 दिन अभी बचे हैं उस इवेंट को आने में, और वो काफ़ी बड़ी मार्केटिंग कैंपेन रहने वाली है। तो वहाँ पर maximum E R C twenty tokens तो जा रहे हैं, जैसा कि मैंने आपको प्रीवियसली आज से 6-7 दिन पहले भी बता दिया है, 7-8 प्रोजेक्ट्स जो कि काफ़ी वेल नोन प्रोजेक्ट्स हैं और वो वहाँ पर शामिल होने वाले हैं। तो Ethereum ब्लॉकचेन को सबसे प्लस पॉइंट ये रहने वाला है, क्योंकि बाकी जो ई आर सी ट्वेंटी पर जो बने हुए टोकन्स हैं उनमें अगर बाउंस बैक आता है तो Ethereum को भी उससे फ़ायदा होता है दोस्तों। और Ethereum की सबसे बड़ी खासियत है दोस्तों, crash के अंदर भी जो वीज़ा होता है जिसमें करेंसी को इधर ट्रांजेक्शन्स होते हैं उसको भी क्रॉस कर दे, Ethereum के इतने ज़्यादा ट्रांजेक्शन्स हुए हैं। अब Ethereum के इतने ज़्यादा ट्रांजेक्शन्स हुए हैं तो दोस्तों आपके इसके ट्रांजेक्शन का जो मेथड है उसकी वजह से आपको पता ही होगा जो इसकी फ़ीस है वो काफ़ी ज़्यादा बन रही है, यानी कि विटालिक बुटेरिन के पास भी काफ़ी पैसा जा रहा होगा और लिक्विडिटी पूल में भी काफ़ी ज़्यादा जा रहा होगा।
और उसी की वजह से दोस्तों Ethereum को crash से बचाया जा सकता है, क्योंकि वापस से इसको कितनी भी भारी मात्रा में खरीदा जा सकता है। हालांकि ये चीज़ कहना भी गलत नहीं है, अगर गलती से इसका प्राइस 1000 से कम जाता है तो फिर इसका crash फॉर श्योर आने वाला है काफ़ी बड़ा, और वो आ भी सकता है। दोस्तों सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि फंड अभी तक भी जारी है, चाहे Crypto एक्सपो एशिया इवेंट काफ़ी नज़दीक आ गई है, या फिर ऐसा कह लो कि जो Crypto में काफ़ी बड़ी बड़ी जो इवेंट्स हो रहे हैं या फिर Crypto के जो बड़े बड़े खिलाड़ी हैं वो भी कहीं ना कहीं सपोर्ट करते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं Bitcoin और Ethereum को। सबसे बड़ा उसमें इन्फ्लुएंसर बन निकल के आ रहा है दोस्तों बाइनेंस। बाइनेंस एक्सचेंज खुद पर ही फोकस करता है दोस्तों, उसका सेल्फिश मूड नज़र आ रहा है पिछले कुछ हफ्तों से, जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है Crypto Market के लिए। अब Bitcoin में दोस्तों अगर रैली आती है, सपोज अगर ट्वेंटी थाउजेंड से नीचे नहीं जाता है, अगर यहाँ से रैली आती है तो फिर आप ये सोचिए दोस्तों, जो मैंने आपको कॉल्स दी थी, जो मैक्सिमम जो most of the alt coin थे, यानी कि सात आठ अल्ट कॉइन मैंने आपको बताया था अपनी प्रीवियस वीडियो में, तो उन सब में लगभग दोस्तों डबल होने वाले हैं उनकी प्राइस, क्योंकि, क्योंकि दोस्तों उनमें काफ़ी अच्छे अच्छे इंप्लीमेंटेशन होने वाले हैं नेक्स्ट वन और दो महीने के अंदर अंदर। क्योंकि जैसा कि मैंने जिलिका के बारे में बताया तो X R P, X R P के बारे में बताया, जिलिका दोस्तों मेटावर्स में एंटर करने वाला है और एक्स आर पी का जो केस है उस पर मीटिंग होने वाली है नेक्स्ट मंथ। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी पॉजिटिव हैं कहीं ना कहीं Crypto के लिए। लेकिन जो ये crash कंटिन्यूसली चल रहा है, ये यूएसए जो है, जो Crypto का सबसे बड़ा हब है, वहाँ से लगातार फंड अभी भी निकल कर आ रहा है। अब पिछले चार दिन से अगर बोला जाए, हालांकि यूट्यूब पर अगर आप देखोगे तो अभी भी कुछ यूट्यूबर्स आपको बोलेंगे कि रसिया और चाइना अभी भी लगातार इसको बैन कर रहा है या जो भी इस तरह की न्यूज़ वहाँ से आ रही है, लेकिन ऐसा कोई भी न्यूज़ अभी तक वहाँ से नहीं आया। मैंने पूरा रिसर्च किया है, पिछले चार दिनों से ऐसा कोई भी न्यूज़ किसी भी कंट्री से निकल कर नहीं आया है। इवन ये कह सकते हैं कि जो हुबई ग्लोबल एक्सचेंज है उसको एक अच्छा खासा पॉजिटिव पॉइंट मिला है कल की डेट में, जो दुबई में उनका जो लाइसेंस था वो कंप्लीट हो चुका है दोस्तों, वहाँ से उनको लाइसेंस मिल चुका है और वहाँ पर वो अपना ऑफिस इस्टेब्लिश करने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं दोस्तों एक्सचेंजेस जो बड़े बड़े एक्सचेंजेस जो वेल नोन एक्सचेंजेस हैं उनको भी एक सपोर्ट मिल रहा है। अब दोस्तों एक ट्वीट मैं आपको और दिखाना चाहूँगा यहाँ पर Ethereum का, जैसा कि यहाँ पर ये देखिए जो कि ट्रेंड में चल रहा है, तीन घंटे पहले ट्वीट आया है यहाँ पर दोस्तों। फर्स्ट मियामी, जैसा कि ये देख सकते हैं चर्च है दोस्तों ये एक, जहाँ पर एक्सेप्ट किया जा रहा है डोनेशन के रूप में Bitcoin, Ethereum, डोज और शिबा इनु को। तो इतने ज़्यादा बियरिश मोमेंटम में भी जब मार्केट की हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और इस तरह की न्यूज़ आना, और वो भी दोस्तों इतने बड़े ट्विटर हैंडल से ये न्यूज़ है, तो कोई गलत न्यूज़ नहीं है, इस आर्टिकल को भी आप पढ़ सकते हैं। तो ये सारे के सारे प्लस पॉइंट है दोस्तों Crypto के लिए। अब शिबा इनु की भी अगर बात की जाए दोस्तों तो इसकी बर्निंग दोस्तों लगभग 2.5 टाइम्स बढ़ चुकी है। अगर पिछले दो हफ्तों की बात की जाए तो लगभग 190% यानी कि लगभग डबल हो गई थी और दो दिनों में थोड़ा और उसमें इजाफा देखने को मिला है। अगर Dogecoin की भी बात की जाए दोस्तों तो ये भी काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में आ चुका है आफ्टर मार्क वेलेस स्टेटमेंट, जो कि उन्होंने बोला है कि अगर ये एक डॉलर तक नहीं जाएगा इस, इस साल के एंड तक तो वो अपना यूट्यूब चैनल डिलीट कर देंगे, यूट्यूब को वो छोड़ देंगे। तो ये काफ़ी बड़ी बड़ी स्टेटमेंट्स हैं जो कि Crypto को सपोर्ट करने के लिए कही गई हैं। अब ये आगे जाके दोस्तों आने वाले जो दो तीन दिन रहने वाले हैं, जब ये Crypto एक्सपो ऐसे इवेंट होने वाला है, तो इसमें काफ़ी अच्छा खासा एक रैली देखने को मिल सकता है मार्केट के अंदर। अब एक चीज़ है दोस्तों, कई लोग Ethereum का एंट्री पॉइंट पूछते हैं, तो दोस्तों अगर आप सपोज जितना इन्वेस्ट करना चाहते हो Ethereum के अंदर, सपोज आप अगर पाँच हज़ार इन्वेस्ट करना चाहते हो तो अभी आप उसमें ढाई हज़ार या तीन हज़ार ही इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि एक रिस्क अभी भी है जो कि मैंने आपको बता, बता दिया, क्योंकि फंड जारी है। अगर ऐसा होता है कि इसका प्राइस एक हज़ार से कम जाता है तो उस केस में दोस्तों ये और भी ज़्यादा डाउन जाने वाला है, यानी कि पाँच सौ छः सौ डॉलर पर भी ये ट्रेड करता हुआ नज़र आ सकता है। तो फिर आपको बाकी का अमाउंट वहाँ पर डालना है। हालांकि उसकी पॉसिबिलिटीज़ काफ़ी ज़्यादा कम है, क्योंकि विटालिक बुटेरिक, बुटेरिन जो है ऐसा होने बिल्कुल नहीं देने वाले हैं। तो यही था दोस्तों आज की न्यूज़ Crypto, Crypto के रिगार्डिंग। अगर आपको इन्फॉर्मेशन सही लगे तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिलहाल के लिए ये था, बाय बाय, thank you.